नमस्ते आप सभी का स्वागत है पूर गार्णर चैनल पे और आज मैं आपको दिखाऊंगा गुड लग प्लांट्स के बारें कुछ बहुत प्यारी प्यारी बाते हैं बहुत संदर प्लांट है कैसे मैं केर करता हूं इसकी और कैसे पानी में मैंने फर्स टाइम इसे पानी में लगाया क्या रिजल्ट आया पानी में चलिए स्टार्ट करते हैं यह इसका मदर प्लांट है जो कि दो साल पहले मैंने अपने एक पडूशी से लिया था और देख सकत इसको बहुत क्योंकि इसकी जो रूट्स होती है सॉइल में उपर ही उपर होती है जाए अंदर तक नहीं जाती है और बहुत जादा इसकी कोई केर करने की जोड़ते होती बस आप इसको थोड़ा सा जाहां पर सुरज की रोश्णिया ते वहां रख दीजिए देखिए यह नि सिस्टा का जो नेम है इसको इलफेंट इयर कहते है और गुल्हर्ण के देखिए गुल्डट प्लांट की तरह इसे हम घर पोटिंग मिक्स पना लिया है हां पे और अब मैं इसको यह पोलतिन बैंग में लगा रहा हूं रिसाइकल पॉलतिन बैग में मैंने हाफ इसमें मिट्टी डाल दिया नीचे तो पॉटिंग मिक्स बनाया था और अब इसको रखके ऊपर से और एड़ कर दूँआ इसमें मिट्टी इतना कोई बहुत बहुत इजीली मदब इसे लगा सकते हैं बहुत जादा वो नहीं अपने विंड़ो पे या फिर कहीं गार्डन एरिया में या फिर अपने घर के भाहर दोर के पास भी रख सकते हैं बहुत बीटिफुल लगता देखने में ब्यूटि प्लांट को हेंगिंग बॉट्ट में लगा सकते हैं हैं बहुत सुन्दर लगेगा देखने में और सारे good luck ब्ला प्यारे प्यारे ग्रीनिश देखिए वैसे प्लांट आप एमजोन से भी बाई कर सकते हैं नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा बहुत ज्याधा प्राइस है वहाँ पे जब मैंने देखा तो बहुत महेंगा लगा में इनको यह देखिए ऐसे मैं इसको ऐसे पंदर दिन में एक बारी बीज दिन में इक बारी आप अप सफ कर लेता हूं आप सप्प्रे भी कर सकते हैं वाटर से क्योंकि इसके अंदर मिटी रम जाती है थोड़ी थोड़ी और सफ करने के बाद बहुत ज्यादा सुन्दर लगते हैं आप देखिए कितना प्यारे लग बता हुं देखे कितने सारी रूट घागे इसके अंदर 1 दस दिन के पहले उसको अप्छाज़ के बाद का है कि मैंने बॉटल ली थी और बॉटल के अदर ऐसे मने रियन बॉटर मैंने एक बाल्टी में बरके रख लिया और उसको बॉटल में सेव करें लिया तो अभी युच एक दस दिन के पहले की है और एक दस दिन के बाद की देखिए कितने सारी रूट्स आ गई है और आप से अगर आप एसी यूज़ करते तो एसी का वाटर भी बहुत ही अच्छा होता है प्लांट्स के लिए अभी तो ऐसे रेनी सीजन चल रहा है पानी डालने की जुड़त नह थांक यू सो मुछ पर वच छोचीं